जय हिंद फ्रेंड, क्लास ट्वेल्थ के सभी बच्चों को जय हिंद। जी हाँ दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए भौतिक विज्ञान का यानी कि कक्षा बारह का भौतिक विज्ञान का आपको पेपर आने वाला है, इसलिए हम आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सैम्पल पेपर यहाँ पे लाए हैं। अगर आप इसको पढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको 65 प्लस नंबर आने से कोई नहीं रोक सकता है। तो यहाँ पर इसमें मैंने वही क्वेश्चन रखे हैं जो कि आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो यहाँ पर आप लोग पूरा क्वेश्चन यानी कि पूरा वीडियो देखेंगे और साथ में आपको ये भी बताएंगे आपको लॉन्ग आंसर और शॉर्ट आंसर और आपको जो वन वर्ड में आंसर देने होते हैं वो आपको किस प्रकार से लिखने हैं, ताकि आपका जो कॉपी चेक करेगा बोर्ड परीक्षा में वो आपको पूरे पूरे नंबर देने का प्रयास करे। तो यहाँ पर आपको काफ़ी बातें यहाँ पर ध्यान में रखनी होंगी जो मैं आपको क्वेश्चन के साथ साथ बताऊंगा, उन्हें आप सारी बातों को फॉलो करेंगे तो यहाँ पर आपको बोर्ड परीक्षा में आपके जो नंबर हैं वो आपके हंड्रेड परसेंट यहाँ पर इंक्रीज होने पक्का पक्का होंगे। तो यहाँ पर इस बात को हल्के में नहीं लेना है, क्योंकि मैं जब हाई स्कूल में था तो मैंने यही किया था जो मैं आपको आज शेयर करूँगा। तो यहाँ पर आपको जब हाई स्कूल में इंटर में था मैं, तो यहाँ पर मैंने ये सारी कंडीशन लगाई तो वहाँ पर मुझे काफ़ी नंबर बेनिफिट हुए। तो यहाँ पर आपको ये सारी बातें मैं जो बताऊंगा वीडियो के साथ साथ उसे आपको पूरा पूरा देखना होगा, ठीक है। जैसे लॉन्ग आंसर किस प्रकार से लिखने हैं, शॉर्ट आंसर किस प्रकार से, और कॉपी में अपनी किस प्रकार से बनाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हमारा जो क्वेश्चन आता है वो हमारा क्वेश्चन है कि हम अपनी board परीक्षा की कॉपी किस प्रकार से बनाएं ताकि हमको जो कॉपी चेक कर रहा है वो पूरे पूरे नंबर दे। तो यहाँ पर मुझे क्या करना होगा, सबसे पहले जो आपकी बोर्ड परीक्षा की आपको कॉपी दिख रही होगी सामने, तो यहाँ पर जो आपका कॉपी चेक करता है वहाँ पर आपके नंबर इंटर्ड यहाँ पर करता है। तो यहाँ पर आपको कुछ भी टच नहीं करना, इतने पोर्शन आपको टच नहीं करना होगा, आपको सिर्फ इधर वाला अपना पोर्शन डॉट पेन से भरना। किससे भरना है, डॉट पेन से, ठीक है। डॉट पेन से नाम, रोल नंबर, पिताजी का नाम, सब्जेक्ट कोड, केंद्र का नाम, परीक्षा केंद्र, जो कुछ पूछा जाए उसे आप बाकायदा भर देंगे। फिर आप अपना नेक्स्ट पेज खोलेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले नेक्स्ट पेज यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप सभी पेजों में इस तरीके से लाइनिंग कर देंगे, ठीक है। ये देख लो मैंने यहाँ पर लाइन जगह ज़्यादा छोड़ी तो यहाँ आप ज़्यादा लाइन छोड़ेंगे, यहाँ पर आप थोड़ा कम डिस्टेंस रखेंगे। यहाँ पर आप जो प्रश्न लिखेंगे वहाँ पर ऊपर डालेंगे प्रश्न संख्या नंबर एक, नीचे अंडरलाइन करेंगे, उससे बाकायदा यहाँ पर सब नंबर डालेंगे, बाकायदा इसको लिखना चालू करेंगे। तो इस प्रकार से अगर आप लिखेंगे तो यहाँ पर आपको पूरे पूरे नंबर मिलेंगे हंड्रेड वन परसेंट। और फिर आपका जो क्वेश्चन हो जाए उसके नीचे बाद अपने आप काले पेन से या काले स्केच से आप अंडरलाइन करेंगे, ठीक है। तो अब हम लोग अपने परीक्षा की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट यानी कि एमसीक्यू देखते हैं कि हमारे एमसीक्यू मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो हमारे क्या है। तो यहाँ पर सबसे पहले जो आपको एमसीक्यू दिख रहा है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर इसको आपको आप आज ही इसको तैयार कर लेना है और इसको आप याद कर लीजिए। अगर आप इनसे नहीं लगा पा रहे तो आप इसको याद कर लेंगे, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार परीक्षा में लगातार पूछ दिया जाता है। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में विभवांतर तथा धारा को क्रमशः वी सौ यहाँ पर साइन हंड्रेड टी Hundred T hundred T volt तथा धारा यहाँ पर आपको दिए गए hundred sine hundred T plus five by three milli ampere से प्रदर्शित किया जाता है तो परिपथ में शक्ति होगी। तो परिपथ में शक्ति कितनी व्यक्त होगी? तो यहाँ पर जो हमारा इसका आंसर होगा वो होगा ढाई वाट। कितना वाट? ढाई वाट यहाँ पर हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर खा यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से सम न्यूट्रॉनिक युग्म है, मतलब कि किसमें हमारी न्यूट्रॉन की संख्या समान है। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो यहाँ पर हमारा होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नेक्स्ट है, किसी वैद्युत चुंबकीय तरंग में चुंबकीय क्षेत्र का आयाम तीन गुणे दस की पावर माइनस दस टेस्ला है। यदि तरंग की आवृत्ति दस की पावर बारह हर्ट्ज है, संबंधित विद्युत क्षेत्र का आयाम है। तो यहाँ आपसे क्या पूछा है, संबंधित विद्युत क्षेत्र का आयाम कितना होगा। तो यहाँ पर जो हमारा आयाम होगा वो यहाँ पर होगा नाइन गुणे टेन की power minus two volt metre, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड वाला हमारा बिल्कुल सही जवाब होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर घ, किसी चालक तार में धारा आई प्रवाहित होने पर मुक्त इलेक्ट्रॉनों का जो अपवाह वेग यहाँ पर वी दिया गया है, यदि उसी धातु की दोगुनी त्रिज्या तार में धारा आई हो तो इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह वेग कितना होगा। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा वी अपॉन टू, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, यहाँ पर कह रहा है आप लोगों से तीन प्रिज्म का अपवर्तक कोण पंद्रह डिग्री है, परंतु उनके अपवर्तनांक क्रमशः वन पॉइंट सिक्स, one point five, one point four हैं। यदि उनके विचलन कोण यहाँ पर आपको दिए गए हैं delta one, delta two, delta three प्राप्त हो तो यहाँ पर कौन सा मान, यहाँ पर कौन सा विकल्प सही होगा। तो यहाँ पर जो हमारा विकल्प सही होगा वो यहाँ पर हमारा होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला हमारा एकदम से करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर चार, यदि वास्तविक नति कोण थीटा हो तो चुंबकीय यामोत्तर से यहाँ पर आपको थीटा यानी कि थीटा कोण पर समतल नति कोण थीटा डैश हो तो यहाँ पर इसका मान कितना होगा। तो यहाँ पर जो हमारा इसका मान होगा वो यहाँ पर हमारा होगा सेक यू. कौन सा होगा? सेक यू, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद यहाँ से हमारे शॉर्ट आंसर आते हैं। तो यहाँ पर आपको शॉर्ट आंसर में सिर्फ और सिर्फ एक शब्द में उत्तर लिखना, यानी कि वन वर्ड में उत्तर ही लिखना होगा। अगर आप ज़्यादा शब्द यूज करते हैं तो यहाँ पर आप लोग लॉन्ग आंसर के लिए आप लोग यहाँ पर समय नहीं बचा पाएंगे। तो यहाँ पर आपको जितना पूछा जाए आपको उतना ही लिखना होगा। जैसा कि यहाँ आपसे पहला क्वेश्चन कह रहा है, यदि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के अभिदर्शक व नेत्रिका लेंसों में आवर्धन क्रमशः आपको एम वन व एम टू है, तब सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता का सूत्र लिखिए। तो यहाँ पर आपको आवर्धन क्षमता का सूत्र लिखना होगा। तो हमारा सूत्र क्या होगा, एम वन गुणे एम टू हमारी आवर्धन क्षमता का सूत्र हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर खा यहाँ पर कह रहा है, शंट से क्या अभिप्राय है। शंट से क्या अभिप्राय, तो आप लिखेंगे धारा मापी के साथ समांतर क्रम में जोड़ा गया अल्प अल्प प्रतिरोध शंट कहलाता है। तो क्या लिखेंगे आप? धारा मापी के साथ समांतर क्रम में जोड़ा गया अल्प प्रतिरोध शंट कहलाता है। आप ऐसा लिख देंगे। सिर्फ आप कम से कम शब्दों में उत्तर लिखेंगे, एक नंबर का प्रश्न तो आप कितना लिखेंगे, वन वर्ड ही तो लिखना पड़ेगा। गा प्रश्न यहाँ पर कह रहा है वैद्युत परिपथ के लिए किरचॉफ का प्रथम नियम नियम लिखना है। यानी मतलब किरचॉफ का प्रथम नियम क्या होता है? धारा के सभी संधियों जो, जोड़ी की धाराओं का योगफल कितना होता है? शून्य। यहाँ पहला नियम ऐसे लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ आपसे क्वेश्चन कह रहा है स्वप्रेरण गुणांक की परिभाषा दीजिए। क्या दीजिए? स्वप्रेरण गुणांक की परिभाषा दीजिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इंगिया पार्ट यहाँ आपसे कह रहा है कि एम द्रव्यमान का एक कण, एम द्रव्यमान का एक कण यहाँ पर वी चाल से गति करता है, तब का तब कण की संगत डी ब्रॉगली वेवलेंथ का आपको सूत्र लिखना होगा। तो यहाँ पर आपको संगत तरंग दैर्ध्य का आपको वेवलेंथ का सूत्र लिखना होगा। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि वैद्युत द्विध्रुव अक्षीय रेखा पर वैद्युत सूत्र आपको लिखना होगा। क्या लिखना होगा? वैद्युत ध्रुव की अक्षीय रेखा पर आपको उसका सूत्र लिखना होगा। इसके बाद खंड यहाँ पे हमारा सा स्टार्ट होता है। यहाँ पर हमारा प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का है, तो यहाँ आपको दो नंबर के हिसाब से लिखना है, यानी कि आप पाँच से छः लाइनें लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन कह रहा है पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर वाली एक कुंडली one point five newton newton प्रति एम्पियर मीटर के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखी है। यदि कुंडली के फेरों की संख्या सौ तथा इसमें ampere zero point zero point two ampere धारा प्रवाहित की जाए तो यहाँ पर ज्ञात करना है कुंडली की चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण और कुंडली का अधिकतम बल आघूर्ण। तो यहाँ आपको दोनों पार्ट आंसर ज्ञात करना होगा। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर पहले का जो आंसर आएगा वो यहाँ पर हमारा होगा टेन की पावर माइनस टू एम्पियर धारा आएगी, यानी कि चुंबकीय आघूर्ण होगा, चुंबकीय आघूर्ण होगा, क्षेत्रफल मीटर स्क्वायर होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपसे क्या पूछ रहा है, कुंडली का अधिकतम बल आघूर्ण। तुम्हारा अधिकतम बल आघूर्ण कितना होगा? One point five one point five गुणे टेन की power minus two newton metre, ये हमारा इसका आंसर आएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर खा पार्ट यहाँ पर कह रहा है नाभिक की त्रिज्या यहाँ पर आपको दी गई है, व्यक्त की गई है। यहाँ पर ए द्रव्यमान संख्या तथा यहाँ पर are not यहाँ पर आपको दी गई है। सिद्ध कीजिए कि नाभिक सिद्ध कीजिए कि नाभिक का घनत्व द्रव्यमान संख्या ए पर निर्भर नहीं करता। तो इसको आप क्वेश्चन को प्रूव करना है, तो आप इसे स्वयं प्रूव करेंगे। इस, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है क्वेश्चन नंबर गा, एंड गेट के सांकेतिक चित्र की सहायता से सहायता से इसकी सत्यता की साड़ी की यहाँ पर बनाना है। क्या बनाना है? सत्यता की साड़ी आपको यहाँ पर बनानी होगी। छोटी सी बनाएंगे क्योंकि यहाँ पर दो नंबर का सवाल है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा घा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि दस ओम प्रतिरोध के तार को खींचकर इसकी लंबाई तीन गुनी की जाती है। अब तार, अब इस तार को खींचकर तीन बराबर हिस्सों में काटकर चित्रानुसार परिपथ में जोड़ा जाता है। ए बी के बीच संयोजन का कुल प्रतिरोध ज्ञात करना, यानी कि आपको इसका कुल प्रतिरोध का मान ज्ञात करना होगा। तो यहाँ पर हमारा कुल प्रतिरोध का मान कितना होगा, पहले आप क्या करेंगे, पहले आप इन दोनों किसमें जोड़ेंगे, इसको आप जोड़ेंगे श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे, फिर जो इसका दोनों रिजल्ट आएगा उसको आप किसको जोड़ेंगे, समांतर क्रम में जोड़ेंगे। तो जो हमारा आंसर निकल के आएगा वो हमारा आंसर निकल के आएगा बीस ओम। कितना, बीस ओम हमारा आंसर निकल कर आएगा। इसके बाद यहाँ पे हमारा खंड द स्टार्ट होता है, नहीं डी स्टार्ट होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको देखना होगा हमारे तीन नंबर को, तो लगभग आपको एक पेज या डेढ़ पेज का आंसर लिखना होगा और आपको ध्यान रखना होगा आपको ये question long answer with heading, यानी कि हेडिंग डालकर ही लिखने हैं, बिना हेडिंग के आप नहीं लिखेंगे, आप हेडिंग डालकर ही लिखने का प्रयास करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी नंबर बढ़े हुए मिलेंगे। तो जैसा कि यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कि बोहर परमाणु मॉडल के आधार पर सिद्ध कीजिए कि परमाणु की स्थायी कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों का परिक्रमण काल टी मुख्य क्वांटम संख्या एन के एन के घन के अनुक्रानुपाती होता है। तो ये क्वेश्चन आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आपको नहीं आता है तो अपनी कॉपी से आज ही इसको तैयार करेंगे। इस क्वेश्चन को आपको प्रूव करना है तो यहाँ पर इसको अपनी कॉपी से या बुक से अभी तैयार कर लेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चार का खा यहाँ पर हमारा कह रहा है कि प्रकाश के विवर्तन का एकल रेखा चित्र के प्रयोग से वेवलेंथ यहाँ आपको दी गई लैम्डा वन और छः सौ अस्सी छः सौ साठ नैनोमीटर के लिए प्रथम निम्निष्ट किसी दूसरी वेवलेंथ आपको डेल्टा टू के प्रथम उच्छिष्ट के से संपाती होता है। तो यहाँ पर वेवलेंथ लैम्डा टू का यहाँ आपको मान ज्ञात करना है, आपको लैम्डा टू का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पर जो हमारा लैम्डा टू का जो मान होगा यहाँ पर, वो यहाँ पर हमारा होगा चार सौ चालीस नैनोमीटर। कितना होगा, चार सौ चालीस लैम्डा टू का मान कितना होगा, चार सौ चालीस नैनोमीटर। तो ये हमारा इसका आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर गा पार्ट कह रहा है कि चांदी का कार्यफलन आपको यहाँ पर दिया गया है। जब सौ नैनोमीटर लैम्डा जो तरंग दैर्ध्य का पराबैंगनी, यहाँ पर आपको पराबैंगनी प्रकाश इस प्रकार डाला जाता है कि निरोधी विभव 7.7 वोल्ट प्राप्त होता है। तो यहाँ पर 200 नैनोमीटर तरंग दैर्ध्य के प्रकाश के लिए निरोधी विभव का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पर जो हमारा इसका मान कितना होगा वो हमारा आएगा डेढ़ वोल्ट, यानी one point five, one point five volt हमारा आंसर निकल कर आएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर गा is the most important question, इसको अपनी कॉपी से आज ही तैयार करेंगे। यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है बायो सावर्ट नियम की सहायता से वृत्ताकार धारावाही कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का आपको सूत्र लिखना होगा। क्या लिखना होगा, चुंबकीय क्षेत्र का आपको यहाँ पर सूत्र लिखना होगा। तो सूत्र को हम लिखा चुके हैं, मैंने इससे पहले लगभग चार वीडियो अपलोड कर दिए, उनको भी आप पूरा पूरा देखने का प्रयास करेंगे। अगर, अगर आप ये सभी सेट तैयार कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको फिर से आपको कोई तिरछा फिर आपको कोई भी अलग से क्वेश्चन लगाने की आवश्यकता नहीं होगी।
इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि धातु के दो गोलों के व्यास यहाँ पर छः सेंटीमीटर चार सेंटीमीटर हैं, इन्हें समान विभव तक आवेशित किया गया है, तो गोलों के आवेश के पृष्ठ घनत्वों का अनुपात ज्ञात करना है। तो यहाँ पर हमारा अनुपात कितना निकल कर आएगा, दो अनुपात तीन, यानी कि दो बटे तीन हमारा अनुपात निकल कर आएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है चित्र में दिखाया गया आपको चित्र, जो यहाँ पर आपको चित्र दिख रहा है, तो यहाँ पर आप क्वेश्चन खुद से रीड करेंगे। तो यहाँ पर आपको जो चित्र दिख रहा है, यहाँ पे आपसे क्या कह रहा है कि डी वन, यहाँ पर आप लोगों से कह रहा है कि डी वन व डी टू यहाँ की आपकी मोटाई दी गई, तो इनके परावैद्युतांक क्रमशः के वन व के टू है। तो यहाँ आपको क्या ज्ञात करना होगा, संधारित्र की धारिता का सूत्र ज्ञात करना है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आपको सूत्र को आज ही आपको यहाँ पर तैयार करना होगा। क्या करना होगा, यहाँ पर आपको इसकी संधारित्र की धारिता का सूत्र यहाँ पर लिखना होगा। इस सूत्र को हम पिछले वीडियो में लिखा चुके हैं और बता भी चुके हैं किस प्रकार से सूत्र आएगा, तो हम बार बार नहीं बताएंगे, आप उन वीडियो को पूरा देखेंगे। तो मैं गारंटी लेता हूँ अगर आप सभी सेट यहाँ पर जो हम करवा रहे हैं अगर आप उतने कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर सिक्सटी फाइव नंबर आने से कोई नहीं रोक सकता है। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है चार का खा, चार का खा यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है एक धातु की छड़ आपको यहाँ पर दी गई है, पी क्यू है जिसकी लंबाई एक मीटर है, चार टेस्ला एक समान चुंबकीय क्षेत्र में दो मीटर प्रति सेकेंड की चाल से गतिमान है, दस सेकेंड दस माइक्रोफैराड धारिता के संधारित्र के को चित्रानुसार जोड़ा गया है, तो चुंबकीय क्षेत्र के कागज के तल के लंबवत नीचे की ओर दिष्ट है। तो यहाँ पर आपको ज्ञात करना है। तो यहाँ आप क्वेश्चन को खुद से रीड करेंगे, काफ़ी क्वेश्चन बड़ा है, तो यहाँ पर क्वेश्चन को खुद से रीड करेंगे तो हम जो पूछा गया सिर्फ वही पढ़ेंगे। यहाँ पर क्या कह रहा है, छड़ पी क्यू के सिरों के बीच प्रेरित विद्युत वाहक बल ज्ञात करना है। क्या करना है आपको, प्रेरित विद्युत वाहक बल यहाँ पर आपको ज्ञात करना होगा। तो यहाँ पर क्या कह रहा है, सबसे पहले पूछ रहा है प्रेरित विद्युत वाहक बल, तो यहाँ पर हमारा कितना होगा, तो यहाँ पर हमारा होगा अस्सी वोल्ट। कितना होगा, अस्सी नहीं सॉरी आठ वोल्ट। कितना होगा, आठ वोल्ट हमारा निकल कर आएगा। इसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है कि संधारित्रों पर आवेश, तो यहाँ पर जो हमारा आवेश कितना होगा वो हमारा होगा अस्सी माइक्रोकूलम। कितना होगा, अस्सी माइक्रोकूलम हमारा आवेश निकल कर आएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि संधारित्र कौन सी प्लेट पर धन आवेश है। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, यहाँ पर आप, यहाँ पर जो हमारा इसका आंसर होगा वो यहाँ पर पूछा कि संधारित्र की कौन सी प्लेट पर यहाँ पर, यहाँ पर इसका जो आवेश है वो पॉजिटिव होगा। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, पी सेल बी। यहाँ पर जो पी है, जो सेल पी है, जो सेल पी है उसी पर हमारा पॉजिटिव यहाँ पर आवेश होगा, सेल पी पर हमारा पॉजिटिव चार्ज होगा। तो अब इसका आंसर सिर्फ इतना लिख सकते हैं। इसके बाद गा यहाँ पर कह रहा है कि विभव मापी विभव मापी की सहायता से किसी सेल के आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करने का सूत्र आप व्युत्पन्न कीजिए, यानी कि सूत्र का निगमन करना है। तो यहाँ पर ये भी ये हमारा क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप खुद से तैयार करने का प्रयास करेंगे और कॉपी से आज ही इसको तैयार कर लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन दिया गया क्वेश्चन को खुद से रीड करेंगे। यहाँ पर जो पूछा गया है सिर्फ और सिर्फ वही आपको बताएंगे।
तो यहाँ पर जो हमसे पहले पूछा गया समतल पृष्ठ की तरफ से देखा जाता है, तो यहाँ पर सबसे क्या पूछा समतल, तो प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात कीजिए जब उसे समतल पृष्ठ की स्थिति से देखा जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले इसका आंसर क्या होगा, 0.5 सेंटीमीटर आभासी प्रतिबिंब कैसा बनेगा, zero sorry two point five centimetre आभासी प्रतिबिंब बनेगा। इसके बाद यहाँ पर हमारा सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है गोलीय पृष्ठ के तरफ देखा जाता है, तो हमारा कितना बनेगा, माइनस के थ्री पॉइंट वन माइनस के थ्री पॉइंट वन, ये कैसा बनेगा, गोले के भीतर प्रतिबिंब बने बनेगा। तो इस प्रकार आप लिख देंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर क्वेश्चन को खुद से रीड करेंगे, यहाँ पर क्वेश्चन को आप खुद से रीड करेंगे। तो यहाँ पर लास्ट में क्या कह रहा है, नेत्रिका के बीच की दूरी ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर हमारी दूरी कितनी होगी, यहाँ पर जो हमारी दूरी निकल के आएगी वो हमारी होगी sixty one point four centimetre, ये हमारी निकल कर आएगी। इसके बाद इंगिया पार्ट यहाँ से आपसे कह रहा है इंगिया पार्ट ट्रांसफर का सिद्धांत क्या है, उच्चाई ट्रांसफर का पर्पज चित्र बनाकर उसकी कार्यविधि समझाइए, ट्रांसफार्मर में ऊर्जा क्षय के किन्हीं दो कारणों को स्पष्ट कीजिए। तो यह भी क्वेश्चन हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर आप क्वेश्चन को खुद से तैयार करेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर खंड यहाँ पर हमारा ई स्टार्ट होता है। तो यहाँ पर ये आप देखेंगे यहाँ पर क्या करें, आंतरिक प्रतिरोध नगण्य है, तो यहाँ पर प्रवाहित धाराएं आपको यहाँ पर ज्ञात करनी है। क्या करनी है, प्रवाहित धाराएं आपको ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर आपको क्या पूछ रहा है, प्रवाहित धारा में आर वन आर टू में ज्ञात करना होगा। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर निकल कर आएगा वो यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा, आर वन में कितनी धारा बहेगी, are to में कितनी धारा बहेगी, आर थ्री में कितनी धारा बहेगी। तो यहाँ पर जो हमारी आर वन में कितनी धारा बहेगी वो यहाँ पर हमारी बहेगी धारा आर वन में सेवन अपॉन फाइव एम्पियर धारा बहेगी, और are to में जो हमारी धारा बहेगी वो हमारी बहेगी यहाँ पर फोर अपॉन फाइव एम्पियर धारा बहेगी। जो हमारी आर थ्री में धारा बहेगी वो हमारी बहेगी यहाँ पर तीन अपॉन पाँच एम्पियर धारा हमारी बहेगी। तो ये हमारी सभी में धारा बहेगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर अथवा में, अथवा में क्वेश्चन आप खुद से रीड करेंगे। यहाँ पर आपको क्वेश्चन को खुद से रीड करना होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या पूछ रहा है आप लोगों से, यहाँ पर आप लोगों से क्या पूछा है, सबसे पहले जो क्वेश्चन पूछ रहा है वही आपको यहाँ पर उसका जवाब देना होगा। सबसे पहले यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि आप लोगों से are to are three यहाँ पर जो मान पूछे गए हैं, आर वन आर टू के मान पूछे गए हैं। यहाँ पर जो आर वन आर टू के मान पूछे गए हैं, तो यहाँ पर जो हमारा आर वन का मान होगा वो यहाँ पर हमारा आठ ओम होगा, और जो are to का मान होगा वो हमारा बारह ओम होगा। तो ये हमारे इसके आंसर होंगे। आप इसको लगाएंगे खुद से। अगर आपको नहीं लग रहा क्वेश्चन तो यहाँ पर आप मुझे इस नंबर पर मैसेज करेंगे, आपको यहाँ पर क्वेश्चन को हल भेज दिया जाएगा। ठीक है, इसके बाद next question, question number seven आप खुद से रीड करेंगे। क्वेश्चन करवा चुके हैं यहाँ पर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को अगर आपको नहीं आता है तो अपने अपनी कॉपी से आज ही इसको तैयार कर लेंगे। ठीक है, ये भी क्वेश्चन हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप तैयार करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ये हमारा आज का भौतिक विज्ञान का सैंपल पेपर था जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट था। यहाँ पर सारे क्वेश्चन हमारे ये क्वेश्चन हम करवा चुके हैं, आपकी, आपके मॉडल पेपर में क्वेश्चन हम करवा चुके हैं, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो यहाँ पर इसको आप खुद से लगाने का प्रयास करेंगे। ये देखिए आप लोगों के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। ये जो जितने भी क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिख रहे हैं ये काफ़ी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इनको आज ही आपको अपनी कॉपी या बुक से तैयार कर लेना है। तो ये हमारा आज का भौतिक विज्ञान का सैंपल पेपर था जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था। तो यहाँ पर आप सभी प्रश्नों को तैयार करेंगे और अपनी परीक्षा की तैयारी बेहद अच्छे तरीके से करेंगे। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के आप सभी लोगों को जय हिंद।